Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Samaa Podcast. जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने और सितार साहब ने कुछ अरसे पहले कुछ डिस्कशन की थी bushra bibi और imran khan की बहनों के बारे में कि उन दोनों के दरमियान, bushra bibi और imran khan की जो बहनें हैं उनका ग्रुप और bushra bibi, इन दोनों के दरमियान शदीद इख्तलाफात हैं। अब हाल ही में एक ऑडियो लीक हुई है और वो ऑडियो जो है वो bushra bibi की है और लतीफ़ खोसा साहब की है। अब ऑडियो जो लीक हुई है उस ऑडियो से ये ज़ाहिर होता है और ये सौ फ़ीसद साबित हो जाता है, हमारी डिस्कशंस को भी मैं कहूँगी कि साबित हो गई है भाई, कि इन दोनों के दरमियान, bushra bibi और imran khan की बहनों के दरमियान वाकई शदीद इख्तलाफात हैं। इस बारे में हम मज़ीद जानेंगे of course our genius mister Abdul Sattar Khan साहब, who is our senior journalist from Samaa TV. अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम।
तो मुझे बताइए कि ऑडियो लीक के बारे में आप और क्या-क्या जानते हैं?
अच्छा, ये जो ऑडियो लीक हुई है ये bushra bibi और लतीफ़ खोसा के दरमियान हुई है। ये कम अज़ कम पाँच छः महीने पुरानी मैं बात कर रहा हूँ कि जब पहली दफ़ा मुझे ये पता चला imran khan की बहनों ने, ख़ास तौर पे अलीमा खान, एक बात ज़हन में रखिएगा कि imran khan की बहनों में सबसे ज़्यादा जो एक्टिव है ना वो अलीमा खान है। बाकी बहनें साथ होती हैं लेकिन सबसे एक्टिव अलीमा खान है।
हम्म
तो इन बहनों ने एक फैमिली फ्रेंड था imran khan का, family friend, imran Khan family का फैमिली फ्रेंड, तो उसको अप्रोच किया कि हमारी जान छुड़वा सकते हैं bushra bibi से। तो उसने कहा कि जी आप इमरान की बहनें हैं, मैं इमरान का ना भाई हूँ ना बहन हूँ, मैं आप लोगों का फैमिली फ्रेंड हूँ। imran khan बड़ी तिखी तबीयत का बंदा है, अगर मैं उससे ये बात करता हूँ तो ये ना हो कि कहीं वो मुझे ही अपने फैमिली फ्रेंडशिप से बाहर निकाल दे, तो मैं ये बात नहीं करूँगा।
हम्म
फिर उसके बाद उसने मुझसे शेयर किया, मैंने कहा तुमने ठीक किया, ये बनता भी यही था कि बहनें और भाभी, ठीक है, अब ये दोनों का है तो एक फैमिली फ्रेंड उसमें क्या कर सकता है।
हम्म
देखें ना, फैमिली फ्रेंड को तो अपना फैमिली फ्रेंड रहना है। बहुत सारे मसाइल होते हैं जिसमें imran khan उससे बात करता है, बहुत सारे मसाइल होते हैं जिसमें imran khan की बहते बहनें उनसे बात करती हैं, तो वो उससे भी चला जाए अगर ऐसी कोई हरकत वो करे, क्योंकि इमरान बहुत तिखी तबीयत का आदमी है, वो बहुत मेरे कामों में मत मुदाखलत करना, वो ऐसा बंदा है, मेरे कामों में कैसे हिम्मत पड़ी तुम्हारी मुदाखलत करने में।
जी। हम्म ऑब्वियसली
तो उसके बाद ये हुआ था कि फिर मैंने थोड़ा इंतज़ार किया कि कुछ ऐसी बातें होती हैं जैसे आपके साथ कोई चीज़ शेयर कर ले, वो आपसे उम्मीद करता है कि ये बात जो है ना आप ना ही करें तो बेहतर है, क्योंकि मैंने आपसे शेयर की है।
हम्म
लेकिन कुछ अरसे बाद होता है कि वो कह देते हैं कि चल यार अगर तेरा दिल करता है तो कर दे।
अब मसला ये हुआ था कि उस वक्त जब हम लोग शो कर रहे थे, एक दो हफ्तों की बात है, तीन हफ्तों की बात है, जब हम ये शो कर रहे थे तो हमने बुनियादी तौर पे जो तीन रूलिंग फैमिली हैं पाकिस्तान की, भुट्टो फैमिली, शरीफ ख़ानदान और इमरान ख़ानदान, कि इनके फैमिली के अंदर क्या डिस्प्यूट है, फैमिली मेंबर्स के दरमियान क्या डिस्प्यूट है।
उनको डिस्कस किया था। हम्म। जी।
तो उसमें हमने ये ज़िक्र किया था कि imran khan के ख़ानदान में बुशरा और imran khan की बहनों के दरमियान एक डिस्प्यूट है। अच्छा, उस डिस्प्यूट को अगर हम लेके फर्दर आगे चलें तो मेरे जैसा बंदा ये कहेगा कि वोट जो है, वेटेज जो है, वो bushra bibi को इसलिए मिलता है डिस्प्यूट में कि बुशरा imran khan की अहलिया है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
imran khan की जो बहनें हैं उनके अपने घर हैं, वो ब्याही जा चुकी हैं, उनका अपना घर है।
हम्म।
ये imran khan का घर है और imran khan के घर में imran khan की बेगम अहलिया बुशरा का है। कोई डिस्प्यूट आता है ना, किसी भी चीज़ का डिस्प्यूट आता है, अपने घर को देख लो, मेरे घर को देख लो, या किसी के घर को देख ले, कोई डिस्प्यूट आएगा तो शौहर जो है ना उसने अपनी बीवी की तरफ जाना और बीवी ने अपने शौहर की तरफ जाना।
बीवी से डिस्कस करना ज़ाहिर। हाँ जी।
बहन भाई ज़रूर होते हैं, लेकिन वो उनकी सेपरेट एंटिटीज़ होती हैं, उनका सेपरेट वेटेज होता है।
जी।
लेकिन मियाँ बीवी जो है ना वो फैमिली कहलाती है।
हम्म।
एक्चुअली जो फैमिली होती है, आगे बच्चे होते हैं, तो उस मामले में बुशरा का एज है, टेक्निकली भी एज है, टेक्निकली भी एज है, लीगली भी एज है, इखलाकी तौर पे भी एज है।
ज़ाहिर है बीइंग अ वाइफ। हाँ जी। हम्म। हाँ जी।
ठीक है। अब उसमें अगर अलीमा खान को या imran khan की बहनों को कोई मसला है बुशरा के साथ, तो विद इन दी फैमिली वो रह के कर सकते हैं, लेकिन बुशरा के साथ डिस्प्यूट बनना नहीं चाहिए अलीमा खान का या imran khan की बहनों का।
वाक ज़ाहिर है, हाँ।
भाई imran khan अगर किसी की बहुत ज़्यादा तवज्जो देता है, imran khan अपनी ज़िंदगी में अगर किसी ने, imran khan ने किसी पे तवज्जो ज़्यादा रखी तो वो bushra bibi है।
हम्म।
बुशरा बीबी से ज़्यादा imran khan ने कभी किसी पे तवज्जो नहीं रखी, उसकी फैमिली ख़ानदान की मैं बात कर रहा हूँ, तो सबसे ज़्यादा तवज्जो रखी वो बुशरा पे रखी।
हम्म। जी। बिल्कुल।
अब इस ज़रूरत से ज़्यादा तवज्जो रखना जो उसकी बहनें समझती हैं, उनकी बहनों ने मेरे ख्याल में बुशरा को भी reham khan समझ लिया होगा। reham khan डिफरेंट केस था, बुशरा डिफरेंट केस है। इस वक्त जो khawar manika वाला इशू हुआ, तो जैसे imran khan के मुखालिफ नहीं होते, खुश हो जाते कि जी imran khan लग पता जाएगा, तो उन खुश होने वालों में imran khan की बहनें भी थीं कि चलें कोई ऐसा मौका आया जिसमें बुशरा की वजह से इमरान के ऊपर बुरा वक्त मज़ीद टाइट हो गया, तो उन्होंने इस चीज़ को वैसे लिया।
हम्म। हम्म।
तो bushra bibi और अलीमा खान में फ़र्क सिर्फ है कि बुशरा बीवी है, अलीमा खान बहन है।
हम्म। ज़ाहिर है।
बीवी का जो हक है हमारे सबकी नज़र में वो ज़्यादा होता है। अब अगर ये निकलता है कि जी पार्टी की क़यादत, उस तरीके की क़यादत जिसमें पार्टी के जो सफ़े अव्वल हो, सफ़े दोयम हो, सफ़े सोयम हो, उसके जो क़यादत है वो गाइडेंस किससे लेगी।
हम्म।
अब अगर अलीमा ये समझती है कि वो गाइडेंस अलीमा से लें तो मेरे ख्याल अलीमा का ये दावा जो है ना, ये डिज़र्व नहीं करता, ये क्वालिफाई नहीं करता।
ठीक है।
अलीमा की निस्बत यही दावा अगर बुशरा करे तो वो क्वालिफाई करता है, डिज़र्व करता है, just because of one reason कि बुशरा अहलिया है imran khan की और अलीमा बहन है, ठीक है।
हम्म फर्स्ट लेडी रह चुकी ना, जाहिर है। हम्म
अब इसके अलावा अगर कोई प्रॉपर्टी का मसला है और इसके अलावा कुछ और चीज़ों का मसला है तो उसमें भी बुशरा का ज़्यादा हक है, ठीक है। बहनों ने जो करना था वो कर लिया। अभी रिसेंटली जो उज़मा खान है उसके और उसके हस्बैंड पे एक केस चल रहा है, एक इंक्वायरी हुई है एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट पंजाब में। अब उसमें भी सैकड़ों कनाल ज़मीन की बात हो रही है कि जी कब्ज़ा किया गया।
हम्म।
अब कब्ज़ा अगर उन्होंने किया था तो ऑब्वियस बात है किस दौर में किया था, जब उनके उज़मा खान के भाई की हुकूमत हो गई, ठीक है। अब वो सच्ची चीज़ है या सच्ची नहीं है, वो केस मजबूत है या कमज़ोर है, मैं उसमें नहीं जाता क्योंकि मैंने केस को पढ़ा ही नहीं। लेकिन वो इंक्वायरी हुई, इंक्वायरी चल रही है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है। अब कहने का मतलब है कि बुशरा के ऊपर इस तरह का, इस नौइयत का, बुशरा पे डिफरेंट नौइयत के केसेस हैं, बुशरा पे इस नौइयत का केस नहीं है। बुशरा पे केसेस हैं और बुशरा पे जो एक केस है वो अपने मियाँ के साथ है, अलकादर ट्रस्ट का, कि वो 190 मिलियन डॉलर मलक रियाज के आए तो फिर बंदर बांड हो गई।
हम्म।
फिर उसका फ़ायदा imran khan ने उठाया क्योंकि वो imran khan हुकूमत में था और मलक रियाज के वो पैसे थे, और जिस तरीके से वो पैसे आए, वो जो नेशनल क्राइम एजेंसी है उसने कहा था it is a dirty money.
Hmm.
Dirty money क्या होती है? मनी लॉन्ड्रिंग हुई होती है, करप्शन हुई होती है, उसे डर्टी मनी कहते हैं। तो ये मलक रियाज के जो पैसे आए थे उसमें अगर मुस्तफ़ीद हुई है तो बुशरा अकेली थोड़ी मुस्तफ़ीद हुई है, imran khan भी मुस्तफ़ीद हुआ है।
हम्म। ठीक है।
तो दैट इज़ अ सेपरेट. आप इस तरह अलीमा खान को देख लें, अलीमा खान की इस मुल्क से बाहर प्रॉपर्टी थी, दुबई में उसके प्रॉपर्टी थी, और उसके जवाब में जब ये बात बाहर आई कि अलीमा खान की प्रॉपर्टी दुबई में है तो अलीमा खान को फ़ाइन जुर्माना हुआ था और वो सीबीआर ने किया था।
थे, प्रॉपर्टीज थी, क्यों नहीं थी भाई, थी।
क्यों किया था, किस लिए किया था? वो इसलिए किया था कि आप आप कसूरवार हैं और जुर्माने तक ही महदूद क्यों रही वो बात?
जी। जी।
क्योंकि भाईजान जो थे imran khan साहब वो वज़ीर आज़म थे, तो सी बी आर ने पूरा ख्याल किया, लिहाज रखा। अगर वो कोई और की किसी और की हुकूमत होती ना तो अलीमा खान बच नहीं सकती थी। हो सकता है कि पता नहीं फ़ाइन से आगे बात कहाँ चली जाती, ठीक है ना।
मैं तभी ठीक है।
तो अब आपने ये चीज़ें की हुई हैं, तो किस तरीके से आप पीटीआई की क़यादत हो किस तरीके से मांग सकती हैं? imran khan की बहन ने पीटीआई की क़यादत ख़ास तौर पे अलीमा खान किस बुनियाद पे वो चाह रही हैं कि मेरा कंट्रोल हो जाए? और as compare to Bushra, Bushra का जो status within the PTI है, वो चाहे अब पार्टी का सरबराह चेयरमैन पीटीआई का कोई बाहर से बंदा आ गया है, गौहर ख़ान एक वकील है वो आ गया है, जो बैरिस्टर एतज़ाज़ हसन के साथ भी उनके चैम्बर में रहा है, और वो 2022 में आए थे। वो पुराने पीटीआई के नहीं हैं, बहुत नए हैं, लेकिन ग़ालिबन imran khan ने भी देखा होगा कि यार पी जो वकील हैं वो मेरी कैंपेन चला रहे हैं, मेरे बंदे तो मेरा साथ छोड़ गए, ठीक है।
हम्म। जी।
अब वो गौहर भी आएंगे, गौहर ख़ान के भी बावजूद जो इंस्ट्रक्शन हदायत वो जो ली जा रही होंगी ना, वो imran khan से या बुशरा से या अलीमा से ली जा रही होंगी। ये नहीं होगा कि गौहर डिसाइसिवली फैसला कुन हद तक उसका चेयरमैन होगा। वो गौहर तो फेस सेविंग के लिए है कि अगर वो ख़तरा टल जाता है imran khan पे डिसक्वालिफिकेशन का, तो imran khan imran khan ही है जो पीटीआई है, पीटीआई ही है जो imran khan है।
हाँ जी।
वोट जो है ना imran khan का है, किसी और का नहीं है। अब ये वोट की बात आती है तो अलीमा के ज़हन में ये बात होनी चाहिए कि मैं अपने भाई का, जो भाई इस वक्त एक मुसीबत में फंसा हुआ है, बहुत ਭੈੜਾ वक्त जा रहा है imran khan पे, अपनी ज़िंदगी में पहली मर्तबा वो ਭੈੜੇ दिन देख रहा है, इस वक्त में अपने भाई को ज़हनी टेंशन में रखना मुनासिब नहीं लगता, क्योंकि imran khan जेल में है, अगर उसके ज़हन में बहुत सारे मसाइल फंसे हुए हैं ना, जो हुकूमत की तरफ से हैं, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हैं, फ़ौज की तरफ से हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा उसके ज़हन में मसला, उस पर प्रेशर है, उसकी बहुत टेंशन है कि एक तरफ मेरी बहन है और एक तरफ मेरी बीवी है, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ।
हम्म।
वो यही कर सकता दोनों के ਗੋਡਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਲਵੇ।
हम्म।
imran khan यही कर सकता है कि खुदा के लिए इस एक वक्त में जब मेरे पे बुरा वक्त चल रहा है, मुझे नहीं पता मैंने बाहर आना है नहीं आना, मुझे नहीं पता मैंने नाअहल रहना है या नहीं रहना, मुझे नहीं पता मैंने इलेक्शन लड़ना है नहीं लड़ना, मुझे नहीं पता कि मेरे वो हालात होंगे कि नहीं होंगे जो कि पहले थे। वो इसमें तो ये घर के अंदर आप लोगों ने वो डाल दिया, घर से बाहर तो मेरे बारे में चल रही थी, आपने घर के अंदर ये एक फसाद नुमा चीज़ खड़ी कर दी है।
जी।
कितना का लोगों से छुपाओगे? अगर हम लोग अपने शो में कुछ हफ्ते पहले बैठ के ये बात करते हैं, अब वो ऑडियो आ गई है जिसमें वो ये चीज़ बाहर आती है कि बुशरा के और imran khan की बहनों के दरमियान इख्तलाफात, ठीक है।
क्लियर हो गया ना कि इख्तलाफात तो हैं। शदीद।
अब इस वक्त में ना जो कुछ भी हो, अगर आपने फ़ैसला करना हो तो ये क्या इस ये चीज़ से जो पीटीआई से बाहर हैं या imran khan के मुखालिफ हैं, वो तो मैं ख्याल लड्डू बांट रहे होंगे इस वक्त, मिठाइयाँ बांट रहे होंगे, कईयों ने कईयों ने देगें चढ़ा दी होंगी कि यार इससे बेहतर मौका क्या मिलता है कि घर की दो औरतें आमने सामने आ गई, एक बीवी है दूसरी बहन है।
ज़ाहिर है उनको एक चीज़ मिल गई, उनको मौका मिल गया कि they got to know something which is यस. हाँ, वो हाँ।
तो इससे आप इमरान को कमज़ोर ही कर रहे होंगे ना, कोई इमरान को मजबूत करने का नहीं है।
लेकिन देखिए ना, आप एक वाइफ हैं अगर imran khan की, तो आप ऐसी ऑडियो लीक, आपको जब पता है कि एक नाजुक मरहले से आप गुजर रही हैं, कुछ भी हो सकता है, आपको नहीं पता कि ऑडियो लीक हो रही है, लेकिन why are you even sensitive बातें तो करना बनती नहीं ना ऐसी। मेरे ख्याल से इस वक्त तो आपको एहतियात करनी चाहिए।
नहीं, उनकी भी मजबूरी है बुशरा। अगर मैं आपसे राब्ते में रहता हूँ तो ये podcast में हम आमने सामने बैठते हैं, उससे पहले और बाद में यही हो सकता है ना, मैं आपको फ़ोन करूँ आप मुझे फ़ोन करें, मैं आपको व्हाट्सएप करूँ आप मुझे व्हाट्सएप करें।
हम्म। लेकिन आप जिस पोजीशन पे होते हैं ना सत्तार साहब, टेप हो रही होती चीज़ें, you never know.
अगर हमारा अगर हमारा मोबाइल ही सेफ नहीं है, अगर हमारी व्हाट्सएप कॉल ही सेफ नहीं है, तो यार आप देखो कि कोई ऐसी बात भी जो लोग टारगेट करके बैठे होते हैं उनको इससे बेहतर मौका मिल सकता है।
हम्म। तो हिलरी क्लिंटन की भी तो निकली थी ना, लीक हो गई थी ना, तो फिर यहाँ पे हमारी bushra bibi क्या चीज़ है उनके सामने अगर बात की जाए तो ठीक है, लोग करते हैं, पीपल do that, लीक होती हैं ऑडियोज वीडियोस।
नहीं, ये ये देखे ना, अब आप अगले की मजबूरी भी तो देखो ना। ये तो नहीं है कि 24 के 24 घंटे ये क्या नाम है लतीफ़ खोसा साहब, वो bushra bibi के सामने बैठे हों और ये तय हो जाए कि हमने सामने बैठ के बात करनी है।
हम्म। ठीक है।
इस तरह तो नहीं होता ना। यही होता है, कोई इमरजेंसी होती है किसी वक्त में आप फ़ोन उठाते हैं और आप समझते हैं कि आपका फ़ोन सेव है और आप फ़ोन कर देते हैं, और फ़ोन में इस तरह की बातें होती हैं जो आप अपनी तरफ से बड़ा मोहतात होकर बात कर रहे होते हो।
हम्म।
आपके ज़हन में नहीं होता कि हमारी ये बात रिकॉर्ड हो जाएगी और ये ऑडियो फिर लीक हो जाएगी। अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मेरे ज़हन में ये हो कि मेरी ये बात आपसे बात लीक हो रही है और टेप हो रही है, टारगेट पे हैं और ये आने वाले वक्तों में ये लीक हो जाएगी, तो मैं कभी आपसे बात ना करूँ, कभी आप मुझसे ना बात करें।
जी।
तो ये होता है अपनी तरफ से महफूज तरीन हो के आप बात कर रहे होते हैं, आप समझ रहे होते हैं आप बड़े महफूज हैं, लेकिन आप महफूज नहीं होते किसी वक्त भी। कौन अब कौन सा मोबाइल था, क्या वो लतीफ़ खोसा का अपना मोबाइल था या बुशरा का अपना मोबाइल था या किसी और के मोबाइल से दोनों बात कर रहे थे।
हम्म।
अब इतनी बारीकियों में तो ऐसे ही होगा, जब सारी सूरत हाल सामने आए तो इतनी बारीकियों में आप जा सकते हैं ना।
ठीक है। हम्म, ठीक है, I get it.
ठीक है, अपनी तरफ से तो बड़ा सेफ होंगे, उन्हें पता नहीं है कि वो तार लगा के बैठे हों ऊपर, पूरे चुकन्ने बैठे हों। मेरा जो मोबाइल है, मुझे क्या पता मेरा मोबाइल महफूज है कि नहीं महफूज, मुझे क्या पता कि मेरा मोबाइल भी टारगेट हुआ हो, जिसे हम कहते हैं ना फट्टे पर है।
हम्म।
जब हम आपस में बात करते हैं तो कहते हैं ज़रा एहतियात करें यार, हमारा मोबाइल फट्टे पर है, हम इसका लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं फट्टे पर है।
हम्म।
तो जब इस तरह की आपकी पोजीशन हो जाए जब आपने अपनी तरफ से कोई कसर ना छोड़ी हो, ना इस्टेब्लिशमेंट के बारे से छोड़ी हो, ना फ़ौज के बारे में छोड़ी हो, तो वो कोई कसर छोड़ेंगे?
हम्म।
उनको तो कुछ चीज़ों में आपसे ज़्यादा एज है, ठीक है?
हम्म।
तो आप उसके साथ सीधे हुए हुए हैं तो वो क्या कोई ऐसा मौका छोड़ेंगे?
ऑलराइट।
उनके लिए तो होगा कि भी इससे बेहतर क्या मौका होगा कि डैमेज करो, ये करो। अब इसमें बात उठ, उठती है कि इसके बावजूद imran khan डैमेज होगा कि नहीं होगा, इसके बावजूद कि उसकी बहन या उसकी बहनें और बुशरा दोनों तरफ, इतना भी उसको ना लें।
मुझे लगता है उसे फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ईजी।
हमारा दिल नहीं करता, हमारा दिल करने से मुराद है जो पीटीआई का सपोर्टर है उसका दिल कभी नहीं चाहेगा कि इमरान डैमेज हो। मैं आपका दुख समझता हूँ, ठीक है?
आपको किसने कह दिया कि मैं पीटीआई सपोर्टर हूँ?
नहीं नहीं, मेरी बात आगे चलने दो ना। वो कभी भी नहीं चाहेगा, उसकी ख्वाहिश रहेगी कि यार कुछ भी हो जाए, बुशरा नु भावें कुछ हो जाए, वो इमरान की बहनों को कुछ हो जाए, इमरान को कुछ ना हो। ठीक है, ऐसी ख्वाहिश होती है, लेकिन आने वाले वक्तों के बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। देखो, आने वाला जो वक्त होता है, ये औरतें वो औरतें नहीं हैं जो घर से बाहर की औरतें थी, जिनकी किताबें आप पढ़ते रहे हो या जिनके बारे में ऑडियो आती रही हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है।
ये दो औरतें तो घर की औरतें हैं और इनके बारे में ये बात नहीं आई कि खुदा ना खास्ता कोई इस तरह का वो गैर अखलाकी तौर पर जिसको कह सके ना कि यार अगर वो गैर अखलाकी हुए हुए थे तो आपको क्या ज़रूरत पड़ गई थी ऑडियो लीक कर दें, ठीक है।
जी।
लेकिन ये घर की दो ख़वातीन हैं, घर ही की दो ख़वातीन हैं, इनके दरमियान निकलने का क्या होता है कि आपके घर में क्या करोगे? इमरान कहेगा कि जी मुझे इनके जो फड्डे हैं, शदीद इख्तलाफात हैं, मैं उसके साथ कंटिन्यू करूँगा। क्या आप ये कहती हैं कि ये कंटिन्यू करेगा?
हम्म। हम्म।
डैमेज तो इसने कहीं ना कहीं जाके, आज नहीं डैमेज कर रहे, आज के बाद जाके डैमेज कर दें। हम तो नहीं ना कह सकते, किसी की ख्वाहिश पर ऐसा नहीं होता कि मैं चाहूँ कि यार उसकी उसकी जो रिप्यूट है वो डैमेज ना हो। मैं तो ये चाहूँगा, लेकिन अगर उसकी रिप्यूट डैमेज हो जाए तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ? मैं चाह तो यही रहा हूँ कि ना हो यार, ये इमरान बेचारा जो है ना, ये बच जाए यार, इसको कुछ नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म। ठीक है, समझ गई मैं।
जैसे पीटीआई के लोगों का
अच्छा मुझे ये बताएं ना आगे फिर क्या आपको लगता है इसके बाद इलेक्शंस पे क्या असर होगा? क्या आप, क्योंकि अभी तो आपको पता है वैसे ही हाल, हालात नाजुक हैं, अब चीज़ें अब things are very delicate for their own party, तो क्या आपको लगता है?
नहीं, मेरे ख्याल इसमें कल्ली पीटीआई नहीं है, बाकी तमाम जमातों को भी मसाइल का सामना है इस वक्त, अपनी अपनी तरह के मसाइल का सामना।
हम्म। है तो ठीक है। हम्म।
पीटीआई को अपनी तरह के मसाइल का सामना है, पीपल्स पार्टी को अपनी तरह के मसाइल का सामना है, मुस्लिम लीग नून को अपनी तरह के मसाइल का सामना है।
अच्छा ठीक है।
अब ये तीनों जमातें अपनी अपनी तरह के मसाइल के साथ इस वक्त उसमें घिरी हुई हैं और इन मसाइल में घिरे होने के बावजूद वो इलेक्शन में जा रही हैं 2024 के। It is very difficult.
कि आप इस तरह के मसाइल इससे पहले आज तक कभी भी किसी भी इलेक्शन में पाकिस्तान में देखने नहीं नहीं आए कि जो इस मर्तबा देखने में आ रहे हैं कि हर एक बड़ी जमात अपनी अपनी जगह पर अपनी अपनी तरह के मसाइल में घिरी हुई है।
हम्म।
और मुझे ये नहीं समझ आ रही कि ये इलेक्शन में हिस्सा कैसे लेंगे, हिस्सा क्यों ले रहे हैं,
यही तो सही बात, यही तो सारा ट्विस्ट है।
हिस्सा क्यों ले रहे हैं। अगर मेरी जमात हो
अब दिसंबर देखिए इस वक्त आ चुके हैं।
और इस तरह से इलेक्शन हो रहे हों, मेरी जमात हो, Abdul Sattar khan की अपनी जमात हो और इस तरह के मसाइल मुझे घिरे हों, तो हो सकता है हो सकता है हो सकता है मैं इलेक्शन का बाइकाट कर दूं कि यार इन मसाइल के साथ मैं इलेक्शन में नहीं जा सकता, क्योंकि इन मसाइल के साथ मैं इलेक्शन में जाऊंगा, इलेक्शन का रिज़ल्ट आएगा, बाद में चाहे जो मर्ज़ी मैं चीखो पुकार करूं उसका फ़ायदा नहीं होना।
हम्म।
फिर एक लंबा अरसा चाहिए, उस वक्त तक का अरसा चाहिए जब तक कि दूसरा इलेक्शन नहीं हो जाता। तो मेरा अगर होता तो मैं ये करता, लेकिन ये जमातें जो हैं ना वो इलेक्शन से निकल नहीं सकती। हर जमात के अपने अपने मसाइल हैं और हर जमात अपने अपने मसाइल के साथ ही इलेक्शन में जा रही हैं। कोई भी जमात कंफर्टेबल पोजीशन में नहीं है, ठीक है ना।
ठीक है। ज़ाहिर है हर किसी के कोई ना कोई मसले तो होंगे।
इससे पहले आज तक ऐसा नहीं हुआ था।
ठीक है, ओके।
जो जमात हार रही होती थी उसे पता होता था कि यार मुझे हमें लगता है कि इस इस मर्तबा हमें ज़्यादा वोट नहीं मिलेंगे, चाहे वो बहुत पूरी कोशिश करें, लेकिन उन्हें लग रहा होता था कि हमें ज़्यादा वोट नहीं मिलेंगे।
हम्म।
वो जो वो जमात जिसको ये पता होता था कि इस मर्तबा हमने जीतना है, वो उस तरीके से जाती थी। अब बताएं एक्चुअली कौन सी जमात जीत रही है, किसी को नहीं पता वो जीत रहे हैं हार रहे हैं। अगर जीत रहे हैं तो कितने मार्जिन से जीत रहे हैं, अगर हार रहे हैं तो कितने मार्जिन से हार रहे हैं। ये सारी की सारी जमातें उसमें फंसी हुई हैं और आने वाले वक्त में ये सूबे इतने चार सूबे हैं, दो रीजन्स हैं, दो रीजन्स के इलेक्शंस का इन चार सूबों के या जनरल इलेक्शन के साथ उस तरह का ताल्लुक नहीं होता। अब ये चार सूबों में किस किस जगह पर किस किस हलके में किस किस उम्मीदवार की क्या क्या पोजीशन है किसी को नहीं पता। ब्लैंक, टोटली ब्लैंक नहीं होते।
हम्म।
नारेबाजी की हद तक तो ठीक है जी, मैं स्वीप कर जाऊंगा, मैं लैंडस्लाइड विक्ट्री हो जाएगी। कोई इनसे पूछे इन सियासी जमातों से कि यार हमें ये बताओ ये लैंडस्लाइड विक्ट्री होती क्या है, ये स्वीप करना ये होता क्या है, इनको नहीं पता।
हम्म।
स्वीप और लैंडस्लाइड बड़ा रेयर एक फिनोमिना है, बहुत कम इलेक्शन में देखने में आता है कि कोई एक जमात स्वीप कर गई हो या कोई एक जमात लैंडस्लाइड विक्ट्री के साथ आई हो, वरना एक मार्जिन के साथ जीत के वो हुकूमत बनाते हैं। अब हमारे पाकिस्तान में हम एग्जैजरेट करते हैं, चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के बयान करते हैं। मेरे हक़ में चीज़ जा रही है ना, इतनी सी जा रही है, मैं उसको इतना करके बताऊंगा। ये हमारी कल्चर है, हमारा माइंडसेट है।
चालीस सीटें हैं ना, चार सौ सीटें। बंदा एकदम हैरान हो जाता कि यार चालीस सीटों तक बात तो समझ आ रही थी, ये चार सौ सीटें कह रहा है। अब क्या है कि वो एग्जेजरेट कर रहा है। जो कुछ भी होगा उस दिन मैदान में पता चल जाएगा कि कौन कितने पानी में है, कौन डूब रहा था और कौन तैर रहा था बड़े मज़े से। ये उस दिन पता लगेगा जब ये मैदान लगेगा। उससे पहले तो जनाब, अगर उससे पहले आपने।
उससे पहले मेरी आपकी अभी बहस ही चलती रहेगी कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, फिर क्या और कोई नई इन्फॉर्मेशन है जो आप लेकर आए हैं, उसमें हम मज़ीद मालूमात हासिल कर रहे हैं as usual. Thank you so much Sattar साहब, thank you for sharing with us such an important information which is much needed nowadays because everyone is in a great curiosity to know what's going on, especially when we talk about the PTI, the PTI's family, within the disputes happening, especially Bushra Bibi और उनकी नंदें जिन्हें कहा जाता है imran khan की बहनें, इन दोनों सेट्स के दरमियान शदीद इख्तलाफात हैं और विच इज़ नेचुरल. अगर देखा जाए ना कि वो बहू सास वाला एक रिश्ता होना, फिर नंद भाभी वाला रिश्ता होना, वही कायम है। यहाँ पे भी वही है। आप देख लें कि कितनी बड़ी रॉयल फैमिली हो, रिश्ते वही होते हैं, इख्तलाफात भी कहीं नहीं हट हट के आगे पीछे होते। नंद भाभी वाला रिश्ता भी है bushra bibi का और imran khan की बहनों का, और ऊपर से पॉलिटिकल सिचुएशन भी इतनी हैवी है, इतना प्रेशर है कि पॉलिटिकल डिस्प्यूट्स भी पड़ गए हैं फैमिली के दरमियान आपस में, और एक वो रिश्ता भी बरकरार है। तो बहुत ही नाजुक सूरत हाल है फैमिली के अंदर ही। अब देखते हैं आगे क्या होता है, आगे और क्या मज़ीद बातें हमें सामने मिलती हैं जानने को, specially after the audio leak. Let's see आगे क्या बातें होती है, because bushra bibi तो इस चीज़ को मेरे ख्याल से एक्सेप्ट भी कर रही है ऑडियो में। अगर वो बात करती है लतीफ़ खोसा साहब से अपनी नंदों के बारे में, imran khan की बहनों के बारे में, कोई भी बात जो बता रही है कि भाई यहाँ पे शदीद इख्तलाफात हैं, मामलात गर्म हैं, तो यानी कि she is agreeing herself. तो आगे देखते फिर होता है क्या, आगे देखते हैं पर्दे के पीछे और क्या क्या छुपा है जो कि हमें नज़र आएगा। Thank you guys, just stay tuned till we get back to you in the next episode. Bushra Khan's leaving now. Do not forget to share, like and subscribe our Samaa podcast as usual. Bye bye.